Hello guys, welcome back to my channel. आज जो है हम चैप्टर 16 करने जा रहे हैं, contracts of bailment and pledge. ये जो है आपका business law का चैप्टर है और ये जो चैप्टर है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चैप्टर है। बीकॉम जो जिन्होंने ले रखी है उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा है, क्योंकि ये एक ही यूनिट का चैप्टर है और इसमें से उनको दो क्वेश्चन प्रिपेयर करने होते हैं, जिनमें से एक उनको अपने पेपर में अटेम्प्ट करना होता है। एलएलबी जो कर रहे हैं उनके लिए भी इम्पॉर्टेंट है। तो चलिए आइए ये करते हैं चैप्टर जो है contract of bailment and pledge. Contract of bailment क्या होता है? Bailment का मतलब होता है कि जो पर्सन, मान लीजिए किसी एक पर्सन ने कोई गुड्स का क्या किया है, ट्रांसफ़र किया है, जो ट्रांसफ़र करते हैं गुड्स का उसको हम Bailment कहते हैं। और ये जो ट्रांसफ़र होता है ये क्या कैसा होता है, टेम्परेरी होता है। अभी इसकी डेफिनेशन पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छा समझ आ जाएगा कि Bailment क्या होता है। Bailment जो है, a bailment is the delivery of goods. Bailment क्या है, डिलीवरी है गुड्स की by one person to another for some purpose under a contract. यानी जो Bailment है क्या है, एक डिलीवरी है गुड्स की जहाँ पर दूसरे पर्सन को गुड्स दिया जाता है और when the purpose is accomplished, जैसे ही पर्पस कंप्लीट हो जाता है उसके बाद उस गुड्स को रिटर्न कर दिया जाता है उस पर्सन को, या फिर डिस्पोज कर दिया जाता है जिसके ये गुड्स होते हैं, उसकी डायरेक्शंस के अकॉर्डिंग उसको डिस्पोज भी कर दिया जा सकता है। फिर जो पर्सन गुड्स को डिलीवर करता है उसको हम बेलर कहते हैं, और जो पर्सन गुड्स की डिलीवरी लेता है यानी जिस पर्सन को गुड्स डिलीवर किया जाता है उस पर्सन को हम क्या कहते हैं, बेली कहते हैं। ठीक है, एग्जाम्पल हम समझते हैं एग्जाम्पल से इसको कि जैसे सुमन है, उसने कुछ अपना पीस ऑफ क्लोथ एक टेलर को दिया कि वो कोट बना दे, और ये कौन सा कॉन्ट्रैक्ट हो गया यहाँ पर, Bailment का, जहाँ पर किसके बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है, सुमन के बीच में और टेलर के बीच में कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। सुमन इस टाइम पर क्या है, बेलर है, क्योंकि उसने उस गुड्स को, उस क्लोथ को उसको क्या दिया है, डिलीवरी में दिया है, और टेलर जो है वो क्या है, बेली है। इस कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जब वो जो टेलर है उसका कोट सील कर उसे दे देगा तो उसके बाद ये कॉन्ट्रैक्ट में वो जो क्लोथ है, जो कोट है आफ्टर स्टिचिंग उसको रिटर्न करना भी पड़ेगा। तो ये कौन सा कॉन्ट्रैक्ट हुआ, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ Bailment। फिर उसके बाद क्या है करेक्टरिस्टिक्स ऑफ Bailment। Bailment के क्या क्या करेक्टरिस्टिक्स होते हैं। पहला है bailment is a contract. Bailment क्या है, एक कॉन्ट्रैक्ट है। कुछ सिचुएशंस को छोड़कर Bailment एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट है जो कि एक एग्रीमेंट होता है बेलर और बेली के बीच में। उसके बाद ये एक कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है जहाँ पर जो एक पार्टी होती है वो उसका प्रपोजल एक्सेप्ट करती है और दो दूसरी पार्टी होती है वो प्रपोजल देती है। पहली जो पार्टी होगी यानी जो बेलर होगा वो प्रपोजल देगा और जो बेली है उस प्रपोजल को क्या करेगा, उस ऑफर को एक्सेप्ट कर लेगा। तो यहाँ पर जो है ये एक असेंशियल एलिमेंट बन जाता है टू अ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, कि ये एक वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। उसके बाद है जो Bailment है वो मूवेबल गुड्स के ऊपर होना चाहिए। जो Bailment है मूवेबल गुड्स पर, जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल जो हमने पहले लिया था कि सुमन ने क्लोज डिलीवर के लिए क्या है, मूवेबल गुड्स हैं, तो इस तरह से मूवेबल गुड्स के ऊपर होना चाहिए। इमूवेबल गुड्स प्रॉपर्टी के ऊपर नहीं होना चाहिए, जैसे लैंड और बिल्डिंग्स हो गई, इनके ऊपर कॉन्ट्रैक्ट नहीं होना चाहिए। यहाँ पर करेंसी को भी हम कंसीडर नहीं करते हैं मूवेबल प्रॉपर्टी के लिए। इसको हम किस प्रॉपर्टी में कंसीडर करते हैं इस एक्ट में कि ये कौन सी प्रॉपर्टी है, इमूवेबल प्रॉपर्टी है। उसके बाद Bailment involves transfer of possession of goods. जो Bailment है वो इन्वॉल्व करता है कि ट्रांसफ़र होना चाहिए पोजेशन ऑफ गुड्स का, यानी कि जो कॉन्ट्रैक्ट है Bailment का उसमें जो गुड्स है उसका ट्रांसफ़र के साथ साथ उसके कुछ गुड्स के राइट्स वगैरह भी ट्रांसफ़र होने चाहिए, उसका पोजेशन भी ट्रांसफ़र होना चाहिए। अगर यहाँ पर कुछ ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है, if there is no such transfer, तो ये कॉन्ट्रैक्ट ऑफ Bailment नहीं कहलाएगा। इन सच डिलीवरी को हम एक्चुअल, कंस्ट्रक्टिव और टोकन डिलीवरी भी कह सकते हैं। यह भी अभी हम आगे थोड़ा सा डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन यहाँ पर एक बात बोली गई है अकॉर्डिंग टू सेक्शन 149, 149 सेक्शन के अकॉर्डिंग जो डिलीवरी है गुड्स की, the delivery of goods to the bailee can be by any act that ensures the goods and transfer to the bailee of his agent. यानी यहाँ पर mere custody of goods does not constitute a transfer. यहाँ पर कुछ ऐसे केसेस हो जाते हैं कि कहीं पर हमें उस गुड्स की जो पोजीशन है उसको ट्रांसफ़र नहीं करते हैं, ठीक है। तो जैसे यहाँ पर बोल रखा है कि एक मालिक है, अब उसने ये बोला कि वो थोड़ी देर के लिए बाहर जा रहा है, उसने अपने सर्वेंट को बोल दिया कि मेरे घर की देखभाल करना, तो उसमें हम उसको पोजेशन नहीं दे सकते हैं क्योंकि वो एक सिर्फ कस्टडी है कि थोड़े टाइम के लिए उसने दे दिया, लेकिन पूरे की पूरी पोजेशन जो है वो किसके पास रहती है, मास्टर के पास ही रहती है, सर्वेंट उस टाइम पर बेली नहीं कंसिडर किया जा सकता। फिर उसके बाद है the transfer under bailment is temporary. जो ट्रांसफ़र होती है Bailment के अंदर वो कैसी होती है, टेम्परेरी होती है। यहाँ पर अगर हम परमानेंट ट्रांसफ़र कर देंगे तो ये Bailment के कॉन्ट्रैक्ट में नहीं आएगा, यहाँ पर सेल वगैरह हो जाएगी। तो जैसे यहाँ पर बोल रखा है कि इसका मेन ऑब्जेक्टिव जो है must not be permanent transfer, permanent transfer नहीं होता है। अगर ये परमानेंट ट्रांसफ़र हुआ तो हम सेल ऑफ गुड्स के एक्ट में इसको कंसीडर करते हैं। जैसे यहाँ पे बोला है if A gives a permanent transfer of his watch, अगर ए बी को परमानेंटली वॉच दे देता है for a consideration of hundred rupees, उसमें से उस, उससे सौ रुपये ले लेता है, और तो फिर ये क्या हो गया, ये सेल का कॉन्ट्रैक्ट हो गया, Bailment का कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ। यहाँ Bailment के कॉन्ट्रैक्ट में आप बहुत सारे एग्जाम्पल ले सकते हैं। जैसे आपने अपने फ्रेंड को कोई बुक दे दी तो वो भी एक Bailment का कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा कि आपने थोड़े टाइम के लिए उसे पढ़ने के लिए दे दी है, ठीक है। फिर उसके बाद फिफ्थ एग्जाम पॉइंट है the goods must be delivered to the other person. Goods जो हैं वो डिलीवर किए जाने चाहिए अदर पर्सन को। अगर आपने गुड्स डिलीवर ही नहीं किए हैं तो उस कॉन्ट्रैक्ट को हम Bailment का कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहेंगे। अब इसमें केसेस दे रखे हैं।
तो यहाँ पे जो है पहला केस है कि जो इंदर कुमार है versus the state of UP is an important illustration. इसमें क्या बोला गया है कि इस केस में क्या हुआ था कि एक पर्सन ने क्या करा, जो बस है उसकी रूफ पे अपना बैगेज रख दिया और जो बैगेज है वो बाद में लॉस्ट हो गया और उसके बाद इस कॉन्ट्रैक्ट को कोर्ट ने क्या नहीं माना कि Bailment का कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं है, क्योंकि जो बैगेज है वो किसी दूसरे पर्सन, एक पर्सन से किसी दूसरे पर्सन को डिलीवर ही नहीं किया गया था, तो ये कोई Bailment का कॉन्ट्रैक्ट नहीं आता, ये उस पर्सन की गलती है। फिर उसके बाद दूसरा केस इन्होंने दे रखा है कालिया परमुअल वर्सेस विशालक्ष्मी का केस है। यहाँ पर एक लेडी है, a lady give her jewellery to a goldsmith. ये जो लेडी है वो अपनी ज्वेलरी देती है सुनार को और उसको मेल्ट करने के लिए और नई ज्वेलरी बनाने के लिए। तो वो हर इवनिंग अपनी अनफिनिश ज्वेलरी को रिसीव करती है और उसी गोल्ड स्मिथ के प्रीमाइसिस में लॉक्ड करके रख लेती है और की भी अपने पास ही रख लेती है। लेकिन एक रात को क्या हुआ, जो ज्वेलरी है वो चोरी हो गई। तो कोर्ट ने ये कहा कि ये कोई Bailment का कॉन्ट्रैक्ट नहीं था, क्योंकि जो बेली है उसके पास इस चीज़ की ट्रांसफ़र थी ही नहीं, गुड्स को डिलीवर कर उसने लेडी ने किया ही नहीं था, क्योंकि उसने चाबी वगैरह सब अपने पास रख ली थी। उसके बाद six point, the bailor has the right to right to the return of the goods. जो बेलर है उसके पास राइट होता है कि गुड्स का रिटर्न करे, ठीक है। जैसे as per the definition, definition के अकॉर्डिंग जो भी गुड्स अगर किसी बेलर ने दिए हैं और बेल बाद में जैसे ही Bailment का जो कॉन्ट्रैक्ट है वो ख़त्म हो जाता है तो उसको गुड्स या तो रिटर्न करने चाहिए या डिस्पोज करने चाहिए। If the goods are not return to the bailor, अगर गुड्स बेलर को नहीं दिए जा रहे हैं तो ये भी कोई Bailment का कॉन्ट्रैक्ट नहीं है और इसमें ये बात होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिर उसके बाद जैसे यहाँ पर इन सम केसेस, कुछ केसेस में the goods that are delivered are mean to be modified और चेंज। जैसे कुछ गुड्स दे रखे हैं आ, कुछ मॉडिफाई और चेंज करने के लिए, when a piece of cloth is given to a tailor for stitching, जैसे स्टिचिंग के लिए टेलर को कोई क्लोथ दिया गया था, जो टेलर है उसको मॉडिफाइड फॉर्म में ही क्या करेगा, रिटर्न करेगा in the shape of a shirt, shirt की शेप में कर सकता है, पैंट की शेप में, या जो भी आपने उसको बनाने के लिए दिया था। फिर उसके बाद है delivery of goods in a contract of Bailment. यहाँ पर मेनली तीन डिलीवरी, तीस, तीन तरह की डिलीवरी होती हैं। तो first one is actual delivery. Actual delivery में क्या होता है कि जो गुड्स हैं वो एक्चुअली फिजिकल टर्म्स में डिलीवर किए जाते हैं। जैसे कि किसी टेलर को क्लोथ दे दिया स्टिच करने के लिए, टीवी रिपेयर करने के लिए मैकेनिक को दे दिया, और भी बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप ले सकते हैं। फिर उसके बाद आता है कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी कौन सी डिलीवरी होती है?
इनमें जो गुड्स हैं उनका फ़िज़िकल ट्रांसफ़र नहीं होता, यानी एक्चुअल डिलीवरी वाला काम इसमें नहीं होता है। यहाँ पर जैसे एक अगर हम एग्जांपल लें कि आपने किसी शॉप से कुछ सामान ख़रीदा, आपने वहीं छोड़ दिया, आपने कहा कि अभी मैं इसे नहीं ले जा सकता, तो यहाँ पर फ़िज़िकल डिलीवरी नहीं हुई है। और जो सेलर है उस टाइम पे वो बेली बन जाता है कि आप उस सेलर को बाद में आपका सामान देना पड़ेगा। तो ये कौन सी डिलीवरी हो जाती है? कंस्ट्रक्टिव डिलीवरी। और ये इस कॉन्ट्रैक्ट, ये वाला जो कॉन्ट्रैक्ट होगा, ये कौन से कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा? Bailment का ही कॉन्ट्रैक्ट माना जाएगा इसमें भी। फिर है टोकन डिलीवरी। टोकन डिलीवरी क्या होती है? जो goods are not deliver to bailee, bailee को गुड्स डिलीवर नहीं की जाती हैं। Only an act is perform that transfer the goods. कुछ ऐसा एक्ट परफॉर्म किया जाता है जिनसे जो गुड्स हैं वो ट्रांसफ़र हो जाएं और हिज ऑथराइज एजेंट, यानी बेली को ट्रांसफ़र हो जाए और उसके किसी अगर एजेंट है तो उसको ट्रांसफ़र हो जाए। जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल दे रखा है कि आपने गोडाउन की किसी को की दे दी, लेकिन आपने उसको गुड्स डिलीवर नहीं किए हैं एक तरीके से, लेकिन आपने फिर भी उसको कोई ना कोई प्रॉपर्टी थोड़ी टाइम के लिए ट्रांसफ़र कर दी। और या फिर giving the delivery authorization to load goods in the truck, या फिर डिलीवरी आपने दे दी कि आप इस जो गुड्स हैं ट्रक में लोड कर कर डिलीवर कर सकते हैं, किसी दूसरे पर्सन को ये कह दिया, लेकिन वहाँ पर आपने कोई गुड्स की डिलीवरी नहीं करी है, उसका गुड्स का ट्रांसफ़र नहीं करा है। जहाँ पर गुड्स का ट्रांसफ़र नहीं हो रहा है उसको हम टोकन डिलीवरी कहते हैं। फिर यहाँ पर बोला है is deposit in a bank is bailment. क्या अगर हम जब बैंक को डिपॉजिट करते हैं कुछ अमाउंट तो क्या वो Bailment में कंसीडर किया जाता है? तो जो आंसर है वो है नो, because जो करेंसी नोट्स और कॉइन्स हैं जो बैंक में दिए जाते हैं are not return in the same form, क्योंकि वो सेम फॉर्म में रिटर्न नहीं होते हैं। जैसे Bailment के टाइम पर अगर आपने मान लीजिए किसी को बुक दी तो आप उसी कंडीशन में उस बुक को लेंगे, अगर वो कंडीशन चेंज हो जाती है बुक की तो आप उससे कंपेंसेशन रखवाते हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर जो गुड्स हैं अगर वो रिटर्न होती हैं, अगर सेम फॉर्म में होती हैं तभी उसको Bailment का कॉन्ट्रैक्ट कहा जाएगा। अगर वो सेम फॉर्म में नहीं होंगी तो इस कॉन्ट्रैक्ट को हम Bailment का कॉन्ट्रैक्ट नहीं कहेंगे। The bank does not guarantee to return the money in the same form it was deposited. Bank ये गारंटी भी नहीं देगा कि जिस फॉर्म में आपने मनी ट्रांसफ़र की थी या डिपॉजिट की थी तो उसी फॉर्म में आपको मिल जाएंगी। It guarantees to return the value of money that was deposited. ये सिर्फ उतनी की ही गारंटी देगा कि आपने कितनी वैल्यू ऑफ मनी डिपॉजिट की है वो रिटर्न करने की गारंटी देगा। ये नहीं गारंटी देगा कि आपने 500 का कौन सा नोट दिया था, आपने 1000 का कौन सा नोट दिया था, तो वही फॉर्म में आपको वो पैसा नहीं मिलता है। यहाँ पर फिर एक केस दे रखा है, शंकर लाल वर्सेस बुरा लाल का केस है, जहाँ पर ये बोल रखा है कि जो जो मनी है डिपॉजिट की गई करंट और सेविंग अकाउंट में या किसी और अदर अकाउंट में, लेकिन बैंक जो है वो Bailment नहीं कॉन्ट्रैक्ट Bailment के कॉन्ट्रैक्ट में कंसिडर नहीं किया जाएगा because the relationship between the bank and the depositor is one of the creditor and the debtor. यानी यहाँ पर जो है, जो बैंक और सॉरी जो डिपॉजिटर है और जो बैंक है उसका जो क्या है रिलेशनशिप कैसा है डेटर और क्रेडिटर का है। लेकिन अगर हम दूसरी तरफ बात करें कि जब अगर कोई पर्सन सम वैल्यूएबल चीज़ रखेगा जैसे कैश या ज्वेलरी जो है अगर वो बैंक के लॉकर में अपने केस सेफ कस्टडी के लिए रखता है तो ये केसेस कौन से होते हैं, Bailment के केसेस होते हैं। फिर यहाँ पे है types of contract of bailment. Bailment के कॉन्ट्रैक्ट के क्या-क्या टाइप्स हैं। तो फर्स्ट वन इज कि contracts from the point of view of rewards and contracts from the point of view of object. पहले point of view of rewards देखेंगे। तो पहला जो है वो है Bailment फॉर रिवॉर्ड और नॉन ग्रेटिट्यूड्स Bailment. तो इसमें क्या होता है कि जब हम कोई भी गुड्स किसी पर्सन को अगर ट्रांसफ़र करते हैं, उसके बदले में अगर हम कोई कंसिडरेशन लेते हैं, कंसिडरेशन यानी कि उसका कोई पैसा लेते हैं, तो हम उस कॉन्ट्रैक्ट को किस तरह से कहेंगे कि वो नॉन ग्रेटिट्यूड Bailment है। ठीक है, जैसे यहाँ पर दे रखा है कि अगर आप कोई लॉकर बैंक में लेते हैं तो उसके लिए आपको कोई चार्ज पे करना पड़ता है, कोई रिपेयरिंग गैजेट के लिए आप लेते हैं तो कोई चार्ज उसके लिए भी पे करना पड़ता है। लेकिन द सेकेंड वन इज़ जो ग्रेटिट्यूड Bailment है उसमें क्या होता है कि ग्रेटिट्यूड Bailment में कोई भी कंसिडरेशन पास नहीं होती है बेलर और बेली के बीच में। अगर ए पर्सन ने, ए ने अपनी साइकिल बी को दे दी है और वह कोई भी ऐसा एक्सेप्ट नहीं करेगा कि वो उससे कुछ पेमेंट ले, तो ये वाले केसेस कैसे हो जाते हैं ग्रेटिट्यूड Bailment के। उसके बाद from the point of view from the object point of view, तो पहला है Bailment फॉर यूज़, यानी जो ओनर होना चाहिए उस आइटम का, तो उसको क्या करना चाहिए कि जो Bailment है अगर वो दिया गया है कि आप इसको यूज़ कर सकते हैं तो इसको हम ऑब्जेक्ट पॉइंट ऑफ व्यू कहेंगे। जैसे A lends his camera for a month for the use of B who is going to holiday. B person है हॉलीडे पर कहीं जा रहा है तो ए से उसने कैमरा मांगा कि आप मुझे कैमरा दे दो, तो उसने कैमरा दे दिया यूज़ करने के लिए उसे, तो ये भी कॉन्ट्रैक्ट ऑफ Bailment है, इसको भी हम इसके अंदर कंसीडर करके चलेंगे। फिर उसके बाद है Bailment for case safe custody. Safe custody के लिए भी Bailment होता है। अगर जैसे ए ने A deposit his suitcase and holds the railway cloak room. अब उसने बे ए ने क्या करा, अपना सूटकेस रखा और कहाँ पर रख दिया, रेलवे के क्लोक रूम में, और कुछ पेमेंट वगैरह भी दे दी, तो वो किस लिए है, के सेफ कस्टडी के लिए भी जो अगर Bailment की जाती हैं तो वो भी Bailment के कॉन्ट्रैक्ट में आती हैं। फिर उसके बाद है कि bailment for carriage bailment for carriage का मतलब है when a transport company is given charge for goods of goods for transportation from one place to another it is deemed to be a bailment of charge. यानी यहाँ पर हम कस्टडी दे देते हैं, जैसे ट्रांसपोर्ट कंपनीज जो हैं उनको कह दिया जाता है कि आप ये गुड्स ले लो और बाद में उसको ट्रांसपोर्ट कर देना, तो ये क्या है, कैरेज के लिए भी जब गुड्स दिए जाते हैं तो उनको भी Bailment के अंदर लिया जाता है। फिर है, ये भी एक टाइप ऑफ Bailment है, bailment for alteration in shape. Alteration in shape में यानी अगर Bailment में आपने कुछ दिया है, जैसे पीस ऑफ क्लोथ दिया था टेलर को, उसने स्टिच करके दिया तो वो उस मॉडिफाइड फॉर्म में देगा, तो जब उसकी शेप में चेंज आ जाता है तब भी हम उसको Bailment मानते हैं। आपने उसकी शेप चेंज करने के लिए उसको दिया था, जैसे यहाँ पे एक, एक और एग्जांपल दे रखा है, wheat to a mill to be turn flour, आपने गेहूँ दे दी कि उससे आटा बना सकें, तो इसमें भी क्या है, अल्ट्रेशन है, यानी कहीं ना कहीं शेप में चेंज है। उसके बाद है bailment for repair. Bailment for repair में क्या है कि ये Bailment रिपेयर की भी हो सकती है, जैसे अगर आपने कारपेंटर, अ, फर्नीचर जो है बोला कि कारपेंटर को रिपेयर कर दे, तो ये भी क्या है, रिपेयरिंग है। अगर आपने, आपका टीवी ख़राब है, आपने मैकेनिक को बोल दिया कि टीवी ठीक कर दे, ये भी क्या है, रिपेयर फॉर Bailment है। फिर उसके बाद bailment for pawn and pledge. Pawn का मतलब होता है और pledge का मतलब होता है मेनली कि गिरवी रखना, किसी से आपने लोन लिया है। When a debtor hand over a valuable to our creditor as a security of loan, अगर आप कुछ सिक्योरिटी ऑफ लोन के चक्कर में कुछ भी, अ, आप pledge में रख देते हैं यानी गिरवी में रख देते हैं, तो ये भी Bailment कहलाया जाएगा। For example, if A hands over his gold watch, A ने अपनी गोल्ड वॉच दे दी टू बी, बी को दे दी for the security of loan, loan की सिक्योरिटी के लिए, तो ये भी क्या कहलाया जाएगा, bailment for pawn and pledge. फिर उसके बाद हमारे पास आता है duties and responsibility of bailor. क्या क्या ड्यूटीज़ और क्या क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बनती हैं बेलर की। तो पहला है क्या ड्यूटीज़ हैं उसकी, to disclose faults in the goods bailed. जो भी वो गुड्स बेल्ड कर रहा है अगर उसमें कोई भी डिफ़ॉल्ट है तो उसको बताना चाहिए। जैसे अकॉर्डिंग टू सेक्शन 150, 150 के अकॉर्डिंग सेक्शन कि जो बेलर है उसको पॉइंट आउट करना चाहिए कोई भी डिफेक्ट है, अगर वो गुड उसको डिलीवर कर रहा है किसी बेली को, अगर उसमें कोई डिफेक्ट है तो उसको, उसको बताना चाहिए। अगर उसकी वजह से कोई भी कॉज हो जाता है, कोई भी डैमेज बेली को, अ, वो करनी पड़ती हैं, झेलनी पड़ती हैं, तब उस डैमेज को सारा सारा डैमेज का जो पैसा होगा वो कौन देगा, बेली देगा, वही रिस्पॉन्सिबल होगा, सॉरी, सॉरी बेलर देगा, वही सारा रिस्पॉन्सिबल होगा उस फॉल्ट्स का। ठीक है, जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल है कि रमेश ने एक, अ, Ramesh hires a car from Mahesh, Mahesh से रमेश ने, अ, महेश ने रमेश से एक कार ली और उसको पता ही नहीं था कि वो कार में जो ब्रेक्स हैं वो प्रॉपर काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन ये बात रमेश को पता थी, ठीक है। तो रमेश ने क्या करा, अब उसका एक्सीडेंट हो गया, तो रमेश को तो पता थी ये बात, महेश को नहीं पता थी, तो उसका एक्सीडेंट हो गया तो सारा का सारा खर्चा कौन उठाएगा, रमेश उठाएगा। यहाँ पर मैंने सिर्फ नाम का इधर उधर कर दिया है, वैसे जो यहाँ पर केस है वो वही है। To repay the necessary expenses, necessary expenses उसको देने पड़ेंगे। कैसे? Under the section 58, 158, the terms of the contract required the bailee to keep the keep some goods in bailment and transport such goods, or when he has to do any repair of such goods which there is a charge, the bailor is bound to by law to pay all the necessary expenses incurred by a bailee on the behalf of bailor. अब इसमें क्या है कि अगर मान लीजिए किसी पर्सन ने कोई गुड्स अगर ट्रांसफ़र किए हैं किसी को और उस पर उस पर्सन दूसरे पर्सन ने कोई पैसा खर्च किया है तो वो सारे एक्सपेंसेस बेलर को पे करने पड़ेंगे। जैसे यहाँ पर एक एग्जांपल दे रखा है, जो रवि है leaves his horse with Mukesh, उसने अपना जो घोड़ा है वो मुकेश को दे दिया और कुछ टाइम के लिए दे दिया, और Mukesh is not to be paid for taking care of the horse and but the horse need to be fed and taking care of. In this case Ravi is liable for all the expenses incurred. यानी रवि इसके लिए लाइबल होगा जो भी एक्सपेंसेस मुकेश उस घोड़े पर करेगा। अगर घोड़े को ट्रीटमेंट भी चाहिए, अगर उसको वो बीमार हो जाता है या इंजर्ड हो जाता है उस टाइम पीरियड में, तो वो सारे के सारे एक्सपेंसेस रवि को पे करने पड़ेंगे। उसके बाद नेक्स्ट पॉइंट है टू इंडेमनीफाई द बेली। यहाँ पर क्या है कि अगर मान लीजिए कि अगर जिसने भी कस्टडी यानी दी है गुड्स की, गुड्स किसी पर्सन ने अगर डिलीवर करे हैं और वो उसके गुड्स नहीं हैं, किसी और पर्सन के गुड्स हैं और उस पर्सन को उस डैमेज से अगर कुछ सफ़र करना पड़ा है तो वो सारा का सारा डैमेज वो पर्सन पे करेगा जिस पर्सन ने गुड्स डिलीवर किए हैं। अभी एग्जांपल देखेंगे तो बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। जैसे A gives a car to an auctioneer, C the real owner of the car is B. C auctions the car to the third party and B files a suit case against C. In this case, A will be the responsible for all the damages that B might ha-, have to pay C. यहाँ पर क्या हुआ, ए ने कार दे दी सी को, नीलामी हो रही थी, ऑक्शनर का मतलब है नीलामी के टाइम पर सी ने जो है, अ, उस कार को आगे किसको दे दिया, किसी थर्ड पार्टी को दे दिया। उसने भी कहीं नीलामी कर दी और किसी थर्ड पार्टी को दे दिया, लेकिन वो जो कार है वो किसकी थी, बी की थी। बी ने सी के ऊपर केस कर दिया, लेकिन यहाँ पर क्योंकि ए ने उसको कार दी थी जबकि बी ने नहीं दी जो उसका मेन ओनर था, तो ए को वो सारे के सारे डैमेजेस देने पड़ेंगे, उसके लिए वही रिस्पॉन्सिबल होगा क्योंकि उसने ही सी को कार दी थी। तो जो सी को पे करने के लिए बी ने कहा है, बी पर्सन ने कहा है कि तुम सी को कहा मान लीजिए थाउजेंड रुपीज़ तुम पे करोगे, तो वो थाउजेंड रुपीज़ सी नहीं पे करेगा, वो कौन करेगा, ए वाला पर्सन पे करेगा, ठीक है। फिर है fourth, liability on premature breach of bailment. इसमें क्या है कि अगर मान लीजिए बेलर जो है वो पहले ही एक्सपायरी ऑफ Bailment के कॉन्ट्रैक्ट के पहले ही, जब वो कॉन्ट्रैक्ट ख़त्म ही नहीं हुआ उससे पहले ही अगर वो ये कह देता है कि मेरे को वापस चाहिए मेरी पोजीशन ऑफ गुड्स, मुझे वो गुड्स वापस कर दो, और उस वजह से अगर किसी बेली को बहुत ज़्यादा लॉस सफ़र करना पड़ जाता है तो उस केस में जो बेलर है वो उन सारे लॉसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, उन सारे जो भी लॉस उस बेली को हुए हैं वो सारे के सारे उसको पे करने पड़ेंगे, ठीक है। आज हम करेंगे इतना ही टॉपिक, नेक्स्ट वीडियो में हम करने जा रहे हैं नेक्स्ट टॉपिक। Bye bye.